हेलो फ्रेंड्स, Laptex में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं नासिर हूं और आपके साथ हाजिर हूं एक asus के उस केस के साथ जिसका कि आपने प्रॉब्लम देखा था और वो यूट्यूब पर भी हम लोगों ने डाला है शायद। तो अब जब प्रॉब्लम इसमें आ रही थी उस टाइम हमने देखा कि इसमें 3.3 वोल्ट सही बन रही थी और 5 वोल्ट की जगह पर 1.3 वोल्ट बन रही थी। तो ये asus का K55VD मॉडल है। एक कॉमन सी प्रॉब्लम है ये asus में, ठीक है। ये देख सकते हैं ये K55VD मॉडल है, रिवीजन 3.1 है। तो ये प्रॉब्लम जो है एक कॉमन सी प्रॉब्लम कह सकते हैं आप इसे। एडजस्ट कर देता हूँ ताकि आपको देखने में सहूलत हो। तो अभी जो है अब हम लोग स्टार्ट करेंगे और इसको अभी मैंने रिपेयर कर दिया है, लेकिन मैं आपको एक एक्सपीरियंस शेयर ज़रूर करना चाहूँगा कि इस बोर्ड में हमने ये देखा कि 5 वोल्ट बनाने के लिए जितनी पॉसिबिलिटी हो सकती है, कुछ तक कुछ हद तक तो मैंने पहले दिखाया था आपको, उसके बाद भी मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। एक जर्नल में हम क्या करते हैं कि जैसे रिपेयर करने वाले काम करते हैं वैसे ही हमने इसमें काम किया। तो इसमें हमने 3-5 की ऐसी चेंज की, high drive low drive change की, फीडबैक को हमने देखा। फिर उसके बाद जितने भी जंप पॉइंट होते हैं, जो पीजे होते हैं, तो इस एरिया को हमने काट काट के देखा। फिर उसके बाद जहाँ चूंकि 5 वोल्ट की जो लो ड्राइव है उसकी फ्रीक्वेंसी से बूस्ट अप हो रही है वोल्टेज 12 वोल्ट, तो इस एरिया को भी हमने, चूंकि 5 वोल्ट का रिलेशन उससे आ गया, इसको भी हमने आ, काट के देखा, बाइफर्केट करके देखा। फिर मुझे लगता है कि इस बोर्ड में एक भी ऐसा पॉइंट नहीं था जो 5 वोल्ट बनने के लिए उसको हमने चेंज करके नहीं देखा। इन जनरल सारे लोग ऐसे ही काम करते हैं। अब ये दिखाने का पर्पस क्या है, क्योंकि देखिए एक ट्रिकी केस होता है कि जिसके अंदर आपको आपका एक्सपीरियंस काम आता है। तो हमने आपको इस, आपके साथ वही शेयर किया कि आपके पास अगर इस तरह के प्रॉब्लम आते हैं तो आप इसको कैसे हैंडल करते हैं। तो एक बात हमेशा मेरी याद रखिएगा, अभी जो मैंने इसको रिपेयर कर दिया है मैं आपके साथ शेयर करूंगा। asus के अंदर एक लॉजिक इस तरह से काम करता है कि इसका जो आपका रिपेयर गाइड मिलता है, इसमें आप देख रहे हैं कि एडेप्टर लगाएंगे 3 वोल्ट वी ए वी ए यानी एल डी ओ बनेगी, फिर 3 वोल्ट डी एस डब्ल्यू बनेगी, आर टी सी का सेक्शन आपका अगर ओके होगा तो। फिर उसके बाद आगे चल करके आपकी लैन ए एस डब्ल्यू 1.5 बनेगी, फिर 3 वोल्ट ए एस डब्ल्यू बनेगी, फिर आए, आएगी 12 वोल्ट, 5 वोल्ट और 3 वोल्ट सस की बारी।
तो पहली बात ये कि जो हमने तीन वोल्ट देखा कि सही बन रही थी और पाँच सही नहीं बन रही थी, तीन बनना ही गलत था, क्योंकि ये सस जो है इसका मतलब ये है कि आपकी वोल्टेज ऑन होने के बाद बनेगी। लॉजिक पर डिपेंड कर सकता है, इस बोर्ड में कुछ उल्टा ही लॉजिक देखने को मिल रहा है। तो चलिए अभी हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे। नॉर्मली मैं आपके साथ सिर्फ ये एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ इस case study के माध्यम से कि अगर आप इस एरिया को छोड़ते हैं, यानी जैसे ये सीक्वेंस लिखा हुआ है, तो आपको काफ़ी ट्रबल आ सकता है। जैसा कि मैंने आपको काफ़ी लंबे case study में जो आपको डेमोन्स्ट्रेट करवाया, उसमें आपको मैंने ये चीज़ दिखाया कि ऐसी प्रॉब्लम भी आती है कि जहां पर जितनी वोल्ट चाहिए कम बन रही होती है। तो वहां पर का तो कोई भी एरिया ऐसा नहीं था जिसको कि हमने टच नहीं किया, लेकिन फिर भी प्रॉब्लम वैसी की वैसी ही रही। अब हम आपको ये दिखाएंगे कि अब कंडीशन क्या है, क्योंकि पहले मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर आ, मेरे पावर सप्लाई में जब हम 19 वोल्ट रखते हैं तो 14 से 15 के करीब ये रहता है। अब चूंकि 14 से 15 इसलिए रहता है कि मैंने एप्पल के भी कुछ लगा रखे हैं, तो वो आईडी जो है उसके अंदर इनबिल्ट होती है, तो वो कुछ लोड लेता रहता है। अब जो है आ, पहले इसमें क्या कंडीशन थी कि 0.040 तक जाता था जैसे ही हम अडेप्टर लगाते थे, जो कि बिल्कुल गलत है। सस्पेंड है तो जैसे अभी देख रहे हैं आप इतना ही होना चाहिए। तो ये कैसे हुआ और अब क्या मिल रहा है, ये दोनों चीजें मैं आपको पहले दिखाऊंगा। तो चलिए हम लोग ओपन कर लेते हैं मल्टीमीटर और मैं आपको दिखाता हूं कि इसमें वोल्टेज अब किस तरह से हमें मिल रही है। तो एरिया चेक करते हैं, तो पाँच की जगह पर हमें 1.3 मिल रही थी, तो अब देखिए प्रॉपर पाँच मिल रही है और थ्री की जगह पर आप कुछ नहीं मिल रही है। ठीक है, ये एक अच्छी बात हुई, ये सस्पेंड है। अब हम ऑन करेंगे तो हमें वोल्टेज मिलनी चाहिए, चाहे तो दोनों सस्पेंड रखता या एक को ऑलवेज रखा है और एक को जो है सस्पेंड रखा है। अच्छा, ये दोनों चीज जो है कैसे बिहेव कर रही है कि कौन सस्पेंड में रहेगी कौन ऑलवेज रहेगी या दोनों सस्पेंड में रहेगी, ये पूरा जो है सिस्टम आईओ से डिसाइड होता है। अब आईओ के की रिक्वायरमेंट क्या होती है कि आईओ में आपकी जो भी फ्रीक्वेंसी होती है, आरटीसी की सस क्लॉक हो गई, रीसेट हो गई, ये सारी चीजें हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने जितना भी ट्रबल शूट करने की कोशिश की पहले, उसमें एक चीज हम लोगों ने छोड़ दिया, वो था रीसेट। तो रीसेट के पास ऐसी प्रॉब्लम एचपी में भी मैंने करी है, लेनोवो में भी करी है, ये आज asus में आपको मैं डेमोन्स्ट्रेट करा रहा हूँ। एक बात याद रखिएगा कि ऐसी ज़रूरी नहीं है कि हम जिस बोर्ड में आपको डेमोन्स्ट्रेट करवाएं वो प्रॉब्लम सिर्फ उसी के लिए, ये प्रॉब्लम कहीं भी हो सकती है। अभी इसका अगर मैं दूसरा कंडीशन जैसा कंडीशन था वैसा अगर करना चाहूँ तो सिर्फ मुझे एक काम करना होता है। अभी हमने इसमें जंपर मार दिया इसलिए ये काम नहीं कर रहा है, लेकिन अभी काम कर जाएगा। ये रीसेट पर जो है वोल्टेज आपकी नहीं आ रही थी, ठीक है, रीसेट पर आपकी वोल्टेज नहीं आ रही थी। तो यहाँ पर हम आपको स्विच करते हैं कैमरे को। तो जैसा कि आप इस पॉइंट पर देख रहे हैं कि मैंने जंपर लगा रखा है, तो ये क्या एरिया है, चलिए इसको हम लोग बोर्ड व्यू के अंदर समझने की कोशिश करते हैं। तो ये जो है यहाँ पर आप देख रहे हैं एक डायोड लगा हुआ है ईसी रीसेट। तो यहाँ पर हमें आधा वोल्ट के करीब मिल रही थी और ये कहाँ जा रही है, आईओ के अंदर। रीसेट का मतलब क्या होता है कि जब हम किसी एरिया को रीसेट करते हैं तो यानी कि वो पावर बटन ऑफ, उसके बाद अगर हम उससे चाहते हैं कि वो रीसेट ना रहे तो हम उस पर एक पुल अप वोल्टेज डालते हैं। तो यहाँ पर एक पुल अप वोल्टेज डाला है जिसका कि नाम है three V A A underscore E C, यानी एक ई सी की सप्लाई है ये, और ई सी की सप्लाई से इस तरफ आकर के 100 किलो ओम के साथ ये ई सी रीसेट बनती है। और इसको इस डायोड पर भी रखा है, कैपेसिटर भी है, लॉजिक भी है, एस एल मतलब इसको आप स्विच बोल सकते हैं, यानी एक जंपर वायर है। और ये यहाँ से होते हुए इस पॉइंट पर गई है। तो इस पॉइंट पर जैसा कि मैंने पहले भी मैंने आपके साथ इस तरह के केस को डिस्कस किया है कि ईसी रीसेट को जरूर चेक करिए। एक तो प्रॉपर 3.3 वोल्ट होनी चाहिए, दूसरी इस पर ग्लिच नहीं होनी चाहिए, अगर है ग्लिच तो प्रॉब्लम है। तो इसलिए इस पॉइंट को आप हमेशा याद रखिए। इसमें आप मैंने क्या किया, मैंने जो है इस पॉइंट में जैसे ही देखा कि रीसेट पर वोल्टेज नहीं आ रही है तो मैंने ट्वीजर लगा करके इस तरफ से इस तरफ सिर्फ जो है शॉर्ट कराया, इसको इस तरफ से इस तरफ शॉर्ट कराया, और शॉर्ट कराते ही मेरा बोर्ड का जो एम्पेयर था वो डाउन हो गया, यानी 0.40 जो थी वो अब 0.19 हो गई, जैसा कि सस्पेंड की कंडीशन में होनी चाहिए। अब मुझे यहाँ पर जो है 2.9 वोल्ट के करीब मिलने लगा था। फिर देखा मैंने कि हाँ यहाँ पर ठीक हो गया है, इसी रीसेट वोल्टेज आ चुकी है, बोर्ड ऑन किया, बोर्ड ऑन हो गया। तब मैंने क्या किया, यहाँ से यहाँ एक जंपर लगा दिया, ठीक है। जंपर लगा करके मुझे क्या, पहले मैंने देखा कि ट्वीजर लगा करके कुछ देर चलता है, एक घंटे के बाद फिर चेक करते हैं, फिर यहाँ पर से वोल्टेज हट जाती है। तो इसलिए मैंने परमानेंट जंपर यहाँ पर लगा दिया है और बार बार इसको मैंने थोड़ा देर तक चेक किया। उसके बाद मैंने पाया कि अब मेरा बोर्ड जो है बिल्कुल फर्स्ट क्लास चल रहा है। तो चलिए अब हम लोग चेक करते हैं इसको ऑन कर करके। तो अब चलिए हम लोग इसमें पावर डालते हैं और पावर डाल करके चेक करते हैं कि अब इसकी कंडीशन क्या है। तो ये तो पावर डाला हुआ है, अब इसको हम लोग ऑन करते हैं।
तो ये इसका ऑन ऑफ पॉइंट है। आप देख रहे हैं कि सारी लाइट ऑन हो चुकी है और इसमें कीबोर्ड लगा देते हैं, एम्पियर भी देख सकते हैं 800 700 मिली एम्पियर तक जा रहा है। और कीबोर्ड पर चेक करते हैं, देखिए डिस्प्ले आ चुका है। यहाँ पर लाइट मैं जो ऑन कर रहा हूँ ऑफ कर रहा हूँ तो ये कैप्स लाइट ब्लिंक कर रही है, तो इस डिस्प्ले भी प्रॉपर आ चुका है। अब मैं इसको ऑफ करता हूँ और फिर से एक बार ऑन करता हूँ, तो फिर देखते हैं कि वैसे ही ये आराम से ये सस्पेंड मोड में जा रहा है वोल्टेज। इसके बाद यहाँ से इसको ऑन करते हैं तो ये हर बार ठीक ठाक से ऑन हो रहा है। तो आपने एक चीज़ देखा, नोटिस किया कि जो एरिया हमें जैसा लगता है कि पाँच का एरिया प्रॉब्लम कर रहा है, वो उसका रिलेशन जो है कहीं और से हो सकता है, ठीक है। और ये एक ट्रिकी केस है। बहुत सारे बोर्डों में, जैसे एचपी के जो लेटेस्ट जनरेशन के बोर्ड है, ई सीरीज वाले, वो आठ सौ दो पी और या आपके डी सात सौ चार पी, इसमें भी इस तरह की प्रॉब्लम मैंने देखी है। इसी रीसेट अगर आपकी चौक कर जाती है, इसको चौकिंग कहते हैं, कि अगर वो आगे नहीं बढ़ पा रही है किसी वजह से, करंट कंजम्पशन की वजह से या ज़्यादा लोड की वजह से। हालांकि एक बात मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ, इसमें आईओ की प्रॉब्लम है, आईओ खराब है, ठीक है। और हम आईओ को सेव कर रहे हैं, आईओ को हम बचा सकते हैं, वो यही तरीके से हम बचा सकते हैं कि उसको हमने बाईपास कर दिया। जैसे आप डिम डिस्प्ले में क्या करते हैं, बाईपास कर देते हैं, सम वोल्टेज को बाईपास कर देते हैं, वही काम हम यहाँ पर कर रहे हैं। इसी रीसेट को हम बाईपास कर करके उस पर हम वोल्टेज डाल दे रहे हैं, है लेकिन आईओ खराब, ठीक है। अगर ऐसी प्रॉब्लम आती है तो जरूर चेक करिए इस पॉइंट को, जिसको कि मैं बार-बार आपको बता रहा हूँ कि ये रीसेट जो है दो नंबर पॉइंट कि एबी बनेगी, जो सप्लाई वोल्टेज है पाँच वोल्ट से जैसे होते हैं ना, आप एलडीओ कहते हैं या वीरेज कहते हैं, फिर वो थ्री वोल्ट समथिंग बन जाती है, वो कहीं कहीं पर उसका नाम अलग होता है, ठीक है, एस फाइव होता है, कुछ कहीं पर कुछ नाम होता है। उसके बाद वो ई सी बनी, यानी कहीं पर एक ट्रांजिशन हुआ होगा रजिस्टर जीरो ओम की लगा करके, और उससे वहां पर एक लॉजिक लगा दिया है, हमें लॉजिक नहीं काम कराना, इसको बाईपास करा दिया हमने। इसी पर हमने लॉजिक पर जो हमने जंपर लगा करके इसको बाईपास करा दिया, यहाँ से यहाँ हमने बाईपास करा दिया, ठीक है। एक पर्टिकुलर वोल्टेज चाहिए, नहीं तो रीसेट मोड में रहेगी, यानी ऑफ बोल सकते हैं इसको। ऑन होना जरूरी है। अब ऑफ रहेगी, अगर ये ऑफ कंडीशन में तो क्या काम करेगा इसकी, तो वी सस, सस वाली तो ऑन निकलेगी नहीं, जब सस ऑन निकलेगी नहीं तो पूरा सस्पेंड लॉजिक काम करेगा नहीं, यहाँ वी सस ऑन आ रही है। तो आईओ को अगर काम कराना है तो इसकी रीसेट मस्ट चेक करनी है। तो समटाइम आप टीजर मार करके सिर्फ चेक कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये case study समझ आ गया होगा, काफ़ी हेल्पफुल case study है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये case study अच्छा लगा होगा और बहुत हद तक कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अब देखते हैं अगला case study. Thank you for watching this video.